बॉनियो, एशिया से कटा हुआ, दुनिया के उचे-उचे जंगलों का विकसित हो रहा एक हॉट हाउस, जहां उड़ने वाले म्यूटन्ट की संख्या दुनिया में सबसे ज्यारा है. सवाल उठता है कि इस जंगल के इतने सारे जीव, दूसरे जंगलों के मुकाबले उड़ने वालें क्यों हैं? विकास के इस रहस्य का राज छिपा है, डिप्टेरो काप के इन पेडों में जो काफी उचे होते हैं. बौनियों में दूसरे घने वर्षावनों के मुकाबले, डिप्टेरो काप के इन पेडों के बीच काफी फासला है, और बीच में चूंकि कोई पेड या टहनी पाधा नहीं बनती, इसलिए इन जीवों के लिए उड़ना आसान होता है. इसी का फाइदा उठाने के लिए कई जीवों ने पेडों के बीच के फासले तै करने के लिए काम चलाओ पंखुं का विकास कर लिया. ड्रेको छिपकली में अद्भुत शक्ती चुपी हुई है. ये पेड की चींटियां खाती है. जब वहाँ खाना खत्म हो जाता है, तो ड्रेको में बदलावा जाता है. इसकी पसलियों और त्वचा में से पंख निकलाते हैं. और ये खाने के लिए पंख फैला कर दूसरे पेड की तरफ उड़ जाती है. जंगल में सिर्फ ये उड़ने वाले ड्रेगन ही कलाबाज नहीं है. इन पेडों के बीच उड़ने वाला सबसे बड़ा ग्लाइडर है. गलूगो नाम का ये अनोखा जी. इसकी जिल्ली इतनी बड़ी होती है कि ये जंगल की दुछटी के बीच करीब 160 मीटर तक उड़ सकता है. प्रित्वी के किसी भी दूसरे जीव से ज्यादा दूर. बॉर्नियों और सुमात्रा के जंगलों में जितने ग्लाइडर जीव हैं, उतने कहीं और नहीं. लुचिश भी बीnov के को अजब हैं, प्रॉक्स्टें. थाका मनsmात्रा का कॉती है कि दुछ हैं, लुचिश पलिधे जितने जितने कहा हैं. झाल झाल